건데 आज में इस टॉपिक में बात करने वाली हूं मुझे बबता है आप मैंसे बहुत सारे लोग इसे हैं जिन्हें इसकी पूरी जानकारी है लेकिन बहुत सारय लोग इसे भी है जिन्हें इसके बारे में अभी भी confusion है कि इसे कभी यूज करते हैं जीवाँ प्रेंज आज है वो foundation की ही base है जब हम consultation apply करते हैं उससे पहले हम primer को apply करते हैं Foundation से पहले हमें primary application करनी हो हुती है और जब हम το insan rag fuck up complete करते हैं उसके बाद our косme pie करते है primer application उतने ही जरूरी है jitनी हम दिवाल में paint करवाते समय primer को use करते हैं क्या आप जानते हैं फ्रेंट्स जब हम primer को apply करते हैं तो वो क्या करता है प्राइमर हमारे skin को blur कर देता है जो भी आपके skin में unevenness होगी यहां पी गड़े होंगे बहुत सारे लोग हैं जिनके skin में बहुत प्राबलम है यानि कि उन्हें open pores की problem है ऐसे आप देखोगी close तो थोड़ी थोड़ी गड़े हैं उनके skin में pores open है और बहुत skin uneven दिख़ाया है कहीं पे dark circle है कहीं पे कुछ है तो मतलब जो भी आपके skin की texture है उस सब texture को blur करके उसे ऐसा दिखाएगा जैसे कि कुछ ही नहीं आपके skin पे और skin पूरी एकदम हो जाएगी even तो यह काम होता है प्राइमर का प्राइमर हमारे skin के सारे texture को blur करता है और देता है एक बहुत even skin foundation की application के लिए प्राइमर के बहुत सारे types है लेकिन जो हमें प्राइमर लेनी चाहिए वो हमें अपनी skin के recording लेनी चाहिए अगर आपके skin oily है तो आप लेंगे silicon based primer या फिर mattifying primer जो आपके skin में आ रहे है oils को mattify कर देगा या फिर skin में जो oil secretion है उसे कहीं हद तक रोक देगा skin oily है तो आप यूज़ कर सकते है color bar का primer या फिर आप यूज़ कर सकते हैं lacmy absolute की blur primer जो की बहुत अच्छी option है आपके लिए एक बहुत ही अच्छी primer है सभी इस ग्रूप बालों के लिए और all skin type बालों के लिए आप इसे बाई कर सकते हैं अगर आपके skin dry है तो आप यूज़ कर सकते हैं कोई cream based primer जो primer थोड़ी सी थिक हो या फिर उसमें cream based हो अगर आपके skin में बहुत सारे pores हैं इस तरह के pores हैं आपके skin पे तो आप आप यूज़ करेंगे smash box की primer या फिर benefit की pore professional primer या फिर आप यूज़ कर सकते हैं elf की putty primer भी यह सारी primer जो है वो बहुत सारे open pores वाले या फिर जिनके skin में बहुत सारी problem है इनके लिए यह primer और आप primer को हमेशा choose कीजिए अपने according to skin type कुछ ऐसे भी primer है गाइस जो सभी skin type बालों के लिए बहुत ही perfect है लाइक लाक्मी की absolute blood primer bar की primer फिर आप ले सकते है sugar की primer जो की बहुत अच्छी range है और insight की primer भी affordable range में बहुत अच्छी है गाइस आप ले सकते हैं उसे भी अगर आपके पास कुछ भी नहीं है और आपको as a primer use करना ले सकते हैं aloe vera gel aloe vera gel भी एक बहुत ही अच्छा primer है जो की work करता है आपके skin के texture को blur करने के लिए primer का काम क्या होता है guys primer हमारे skin के texture को blur करता है जो भी unevenness है या फिर जो भी आपके skin में pores है या फिर जो भी गड़े हैं उनको भरने का काम करता है primer बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो की बोलते हैं कि foundation लगाने के बाद मेरा चेहरा काला पर जाता है तो उन लोगों मैं यह कहना चाहूंगी हो सकता है आपने primer का use नहीं किया होगा इसलिए आपका foundation काला पर रहा है यह color bar की जो primer है यह flawless finish primer जो की all skin type primer है यह inside की primer है guys यह भी बहुत affordable range की primer है और यह 3 in 1 primer है 3 in 1 prime protect and moisturize oil free primer है यह long lasting makeup के लिए आप इसे use कीजिए affordable range में है अगर आप polish going girls है अगर आप regular use के लिए कुछ लेना चाहते हैं primer तो आप इसे भी ले सकते हैं यह बहुत अच्छी primer है तो यह थी primer के बारे में पूरी जानकारी friends I hope कि आपको यह पसंद आई होगी अगर यह वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को like and subscribe करना मिलती हूँ आपसे next video में till then bye bye झाल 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 झाल